नमस्कार डॉस्टर आपका स्वागत हैं हमारे वीचीब चैनल का तंजली हेल्थ न्यूज में सेहत संभिंदिक जानकारी बाई सिर्फ एक मिनित में अगर आप भी खाते हैं कक्चा प्यास तो इस बात को जानकर उचल पड़ेगे दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं कक्चा प्यास खाना सेहत के लिए बहुत ही अच्छे होता है आप कक्चे प्यास को सलाथ के रूप में इस्तिमाल करते हैं क्या आप कक्चा प्यास खा दे हैं अगर नहीं खाते तो आज से ही कच्चा प्याज खाना शुरू कर दीजिए क्योंकि कच्चे प्याज में सलफर और अन्य कई ऐसे विटामिन्स मौजूद होते हैं जो हमारे शरीर की कई बिमारियों को दूर करता है जैसा कि आप जानते हैं कच्चे प्याज में फाइबर सबसे ज्यादा पाया जाता है जो हमारे प्याज में चिपके हुए खाने को बाहर निकालता है इसे खाने से हमारे प्याज की सफाई हो जाती है इसलिए कच्च से परेशान मरीजों को कच्चा प्याज खाना चाहिए कच्चे प्याज में फॉस्फोरिक एसिट ही होता है जो हमारी शरीम में रख के लिए ब्लग फूरी फायर का काम करता है अगर आप प्याज को फ्रिस करें इसका लिप अपनी पैरों के तिल्गों पर लगा कर सो जाते हैं तो इससे फॉस्फोरिक एसिट हमारी खमिलों में प्रवेश लता है जिसकी बजह से हमारे रंग में जो शितिया होती है वह दूर कर देता है कच्चे प्यास की रसखो और शेहब को बराबर मातरा में मिक्स कर लिए इस मिश्रण का सेवं करने से खराब करें और खासी के लक्षनों को दूर हो जाती है दोस्तों क्या आप प्यास खा ले हैं कर दो कर दोस्काव दो पाइब ऑर कर दोगार मोगते उना झार वचा जटन को अ कार दो पार का आप पूस्टाबरी कार दो को अदिए नचीन हो तो कि अग फस्ना झाले कर दो कि दो दो जाए सिर्ड बाटरा हुआ। झाल झाल